हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega india में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे RRB NTPC में प्रीवियस जो पूछे गए क्वेश्चंस हैं वो सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि भारत के भूगोल से पूछे गए हैं। विश्व का भूगोल का एक अलग मैं वीडियो लेकर आऊँगा। आज इस वीडियो में हम लोग टोटल जो क्वेश्चन देखेंगे वो भारत का भूगोल का क्वेश्चन होगा। साथ ही साथ आप लोगों का NTPC का बहुत ज़्यादा डिमांड था प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ साथ एक चीज़ और मैं आप लोगों से कहना चाह रहा हूँ। आज आप अभी आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक मिलेगा। इससे पहले जो भी Ab Padhega india का व्हाट्सअप ग्रुप था वो कुछ कारणवश से मैं उसे डिलीट कर दिया था, लेकिन अब दोबारा मैं व्हाट्सअप ग्रुप बनाया हूँ। उस व्हाट्सअप ग्रुप का नाम है Mission NTPC और उस व्हाट्सअप ग्रुप में आप लोगों को डेली मॉर्निंग में 9 बजे आप लोगों को एक सेट मिलेगा। वो कंप्लीट सेट होगा, उसमें टोटल 100 क्वेश्चन होंगे, मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस, जो सिलेबस है NTPC का वो सिलेबस के अकॉर्डिंग उसमें क्वेश्चन डेली आप लोगों को 9 बजे मिल जाएगा। और ये डेली मिलेगा, डेली सेट आप लोगों को मिलेगा 9 बजे। और फिर 10 बजे आपको उसी व्हाट्सएप ग्रुप पे उसका पूरा एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा। तो इससे आप लोगों को काफ़ी मदद मिलेगी। देखिए, कोई भी एग्जाम क्रैक करने के लिए दो चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। पहला, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का आपको आइडिया होना चाहिए कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कैसे पूछे जा रहे हैं, क्या हो रहा है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। और दूसरा, आप लोगों को डेली बेस पे प्रैक्टिस होना चाहिए। तो डेली बेस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैं आप लोगों को करवा ही रहा हूँ। साथ ही साथ जो डेली बेस प्रैक्टिस के लिए वो ग्रुप बनाया गया है, आप लोग उस ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। और उस ग्रुप में ज्वाइन होने के बाद डेली आप लोगों को नौ बजे एक हंड्रेड क्वेश्चन का कंप्लीट सेट मिलेगा और फिर 10 बजे आप लोगों को आंसर मिल जाएगा। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि पृथ्वी के स्थलीय क्षेत्र में भारत का हिस्सा कितना है। तो देखिए, पृथ्वी के स्थलीय क्षेत्र में भारत का जो हिस्सा है वो 2.4% है। यहाँ से क्वेश्चन और पूछा जाता है कि भारत में संपूर्ण विश्व का कितना प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। अगर क्षेत्रफल पूछे तब तो 2.4% और जनसंख्या पूछे तब 17.5% विश्व की जनसंख्या जो है वो भारत में निवास करती है। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से कौन सा देश क्षेत्रफल के अनुसार सबसे छोटा है। तो देखिए, क्षेत्रफल के अनुसार सबसे छोटा की अगर बात करते हैं तो दिए गए ऑप्शन के अकॉर्डिंग भारत जो है वो सबसे छोटा है। भारत जो है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से सातवां है, ठीक है। पहले नंबर पे है रसिया, दूसरे पे कनाडा, तीसरे पे अमेरिका, चौथे पे चीन, पांचवा ब्राजील, छठा ऑस्ट्रेलिया और सातवां भारत। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, Bharat. Next है हमारा भारत में जैव भौगोलिक बायोजियोग्राफिकल क्षेत्र कितने हैं। तो भारत में जो जैव भौगोलिक क्षेत्र है वो है 10। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी 10। 10 कौन कौन से हैं वो एक मैं बार मैं नाम रिकॉल कर देता हूं। एक है ट्रांस हिमालय क्षेत्र, हिमालय क्षेत्र, मरुस्थलीय क्षेत्र, अर्धशुष्क क्षेत्र, पश्चिमी घाट क्षेत्र, दक्कन प्रायद्वीपीय क्षेत्र, गंगा का मैदानी क्षेत्र, तटीय क्षेत्र, उत्तर पूर्वी क्षेत्र और द्वीपीय क्षेत्र।
नेक्स्ट है हमारा कि भारत के दक्षिणी बिंदु जिसे कहते हैं 2004 में सुनामी के बाद जलमग्न हो गया था। तो देखिए भारत की जो दक्षिणी बिंदु है वो है इंदिरा पॉइंट। लेकिन अगर यही आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु क्या है, तो अगर भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु पूछ देगा तब आपका आंसर जो होगा वो होगा कन्याकुमारी, जो कि केप कैमरेन है। नेक्स्ट है हमारा कि एक प्रमुख टेक्टोनिक प्लेट भारतीय प्लेट जहां भारत स्थित है किस प्राचीन महाद्वीप से अलग होती है? तो ये जो है वो गोंडवाना लैंड से अलग होती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D Gondwana land. देखिए महाद्वीपीय सिद्धांत के अनुसार जो भारतीय प्लेट है वो गोंडवाना लैंड का भाग है। गोंडवाना लैंड में आता है दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, अंटार्कटिका, ऑस्ट्रेलिया और भारत। ये सब जो है वो एक ही स्थल पिंड के रूप में जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट है हमारा कि गुरु शिखर क्या है। गुरु शिखर की अगर बात करते हैं तो गुरु शिखर क्या है, अरावली रेंज में सबसे ऊंची चोटी जो है वो गुरु शिखर के नाम से जानी जाती है और यह जो है वो राजस्थान के सिरोही जिले में स्थित है और इसकी जो ऊंचाई है वो समुद्र तल से 1722 मीटर है। नेक्स्ट है हमारा कि निम्न में से अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अभी हम लोग ने देखा कि अरावली पर्वत की जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है गुरु शिखर। नेक्स्ट है हमारा कि सफेद रेगिस्तान भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें स्थित है? तो सफेद रेगिस्तान की अगर बात करते हैं तो देखिए गुजरात के जो पश्चिमी तट पर जो स्थित है कच्छ का रण, उसी को सफेद रेगिस्तान यानी व्हाइट डेजर्ट भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए गुजरात। और कच्छ का जो रण है वो सफेद लवणीय मरुस्थलीय रेत के लिए भी प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है हमारा कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह, सॉरी अंडमान द्वीप समूह को लगभग 150 किलोमीटर चौड़ा ब्लैंक निकोबार द्वीप समूह से पृथक करता है। तो कौन पृथक करता है? 10 डिग्री चैनल पृथक करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C 10 degree channel. Next है कि निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप लक्षद्वीप से संबंधित नहीं है। देखिए लक्षद्वीप की अगर बात करते हैं तो लक्षद्वीप में कुल छत्तीस द्वीप है, जिसमें ग्यारह द्वीपों पे मानवीय बस्ती है और बाद बाकी पंद्रह द्वीपों पे मानवीय बस्ती नहीं है। अमीनी, मिनिकॉय ये लक्षद्वीप का द्वीप है। नील जो है वो लक्षद्वीप का द्वीप नहीं है। लीच नील जो है वो अंडमान द्वीप के दक्षिण में स्थित है। कावारती भी है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी नील। नेक्स्ट हमारा ब्लैंक द्वीप भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। तो भारत का जो एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है वो है बैरन द्वीप। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। बैरन द्वीप से एक चीज याद रखिएगा, ये जो बैरन द्वीप है वो भारत का ही नहीं बल्कि दक्षिण एशिया का ही एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है और यह बंगाल की खाड़ी के अंडमान सागर में पोर्ट ब्लेयर से थोड़ा उत्तर पूर्व में अवस्थित है। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर है? तो भारत का जो सबसे बड़ा ग्लेशियर है वो है सियाचिन ग्लेशियर। सियाचिन ग्लेशियर की बात करते हैं तो इसकी जो लंबाई है वो लगभग 70 किलोमीटर है और यह काराकोरम हिमालय में स्थित है। नेक्स्ट हमारा बांग्लादेश की थलीय सीमा किसके साथ है? तो बांग्लादेश की थलीय सीमा की बात करते हैं तो बांग्लादेश की जो थलीय सीमा है वो भारत और म्यांमार के साथ स्थित है। देखिए अगर बात करते हैं बांग्लादेश की तो बांग्लादेश और भारत जो है वो लगभग चार हज़ार छियानवे संतानवे छियानवे पॉइंट सेवन किलोमीटर जो है वो सीधा जारी करता है। और बांग्लादेश को जो सीमा को स्पर्श करने वाला जो भारत राज्य है वो है मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय और पश्चिम बंगाल।
नेक्स्ट हमारा कौन सा जल डमरू मध्य भारत और श्रीलंका को अलग करता है? तो भारत और श्रीलंका को अलग करने वाला जो जल डमरू मध्य है उसका नाम है पाक जल डमरू मध्य। पाक जल डमरू मध्य की बात करते हैं तो यह भारत के तमिलनाडु राज्य और श्रीलंका के मध्य स्थित है और यह बंगाल की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से जोड़ता है। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से किसे अरेबियन समुद्र की रानी कहा जाता है? तो अरेबियन समुद्र की रानी कहा जाता है कोची को। कोची कहाँ है? केरल में। कोची की अगर बात करते हैं तो ये केरल राज्य के पश्चिमी तट पर स्थित एक बंदरगाह है और इसे ही क्या कहा जाता है? अरब सागर की रानी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट हमारा ब्लैंक एक पर्वत श्रृंखला है जो भारतीय प्रायद्वीप की पश्चिमी तट से लगभग समानांतर चलती है और दुनिया में जैव विविधता के आठ सबसे आकर्षण के केंद्र में से एक है। कभी-कभी इसे भारत की महान ढलान के भी नाम से जाना जाता है। तो ये किसकी बात कर रहा है? ये बात कर रहा है पश्चिमी घाट की। पश्चिमी घाट एक पर्वत श्रृंखला है जो भारतीय प्रायद्वीप के पश्चिमी तट से लगभग समानांतर चलती है और दुनिया में जैव विविधता के आठ सबसे आकर्षण के केंद्र में से एक है। कभी कभी इसे भारत के महान ढलान के नाम से भी जाना जाता है। पश्चिमी घाट की अगर बात करते हैं तो पश्चिमी घाट को ही हम लोग किस नाम से जानते हैं? सह्याद्री के नाम से भी जानते हैं। और इसका जो विस्तार है वो गुजरात से लेकर तमिलनाडु तक है और यह जैव विविधता की दृष्टि से विश्व के आठ सर्वाधिक आकर्षण के केंद्रों में से एक है। नेक्स्ट है हमारा कि भारत की मुख्य पर्वत श्रृंखलाओं में यह शामिल नहीं है। तो भारत की मुख्य पर्वत श्रृंखलाओं की अगर बात करते हैं तो हिंदू कुश जो है वो शामिल नहीं है। हिंदू कुश की अगर बात करते हैं तो हिंदू कुश जो है वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मध्य स्थित है। देखिए सतपुड़ा की अगर बात करते हैं तो सतपुड़ा जो है वो मध्य भारत में स्थित है, जो गुजरात से लेकर छत्तीसगढ़ तक विस्तृत है। अरावली श्रेणी की बात करते हैं तो अरावली श्रेणी जो है वो पश्चिमी भारत में स्थित प्राचीनतम पर्वत है, जो गुजरात से आरंभ होकर दिल्ली के पास तक विस्तृत है। और विंध्य पर्वत की अगर बात करते हैं तो विंध्य पर्वत जो है वो राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार में विस्तृत है। वहां पूछ रहा शामिल नहीं है तो हिंदू का शामिल नहीं है, क्योंकि हिंदू का पर्वत श्रृंखला जो है वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मध्य स्थित है। नेक्स्ट हमारा माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचने वाली प्रथम महिला कौन है? तो माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचने वाली प्रथम महिला का नाम है जुंको ताबेई। जुंको ताबेई जो है वो 1975 में एवरेस्ट को फतह की थी और फिर अभी रिसेंटली इनका 2016 में इनकी मृत्यु हो गई है। नेक्स्ट हमारा नागालैंड की राजधानी कौन सी है? तो नागालैंड की राजधानी की अगर बात करते हैं तो नागालैंड की राजधानी है कोहिमा। यहाँ के तत्कालीन मुख्यमंत्री का नाम है नेफ्यू रियो और यहाँ के राज्यपाल का नाम है R N Ravi. Next question है हमारा कि फूलों की घाटी यानी वैली ऑफ फ्लावर्स राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये जो है वो उत्तराखंड में स्थित है। उत्तराखंड में कुछ और भी हैं, जैसे जिम कॉर्बेट हो गया, गंगोत्री हो गया, गोविंद हो गया, नंदा देवी हो गया, राजा जी हो गया, ये सब राष्ट्रीय उद्यान जो है वो उत्तराखंड में ही स्थित हैं। नेक्स्ट है हमारा निम्न में से किस भारतीय राज्य की सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को स्पर्श नहीं करती है? तो भारतीय राज्यों की सीमा जो अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को स्पर्श नहीं करती है, देखिए पंजाब की अगर बात करते हैं तो ये तो पाकिस्तान से सटा है इसका बाउंड्री। पश्चिम बंगाल की बात करते हैं तो पश्चिम बंगाल किससे किससे? भूटान से भी, बांग्लादेश से भी और नेपाल से भी। हिमाचल प्रदेश भी किससे? चीन से सटा हुआ, लेकिन हरियाणा किसी भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा को स्पर्श नहीं करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Haryana. Next हमारा नदी द्वीप मांजुली जो भारत का पहला और एकमात्र द्वीप जो है वो जिला बन गया है, वो कहाँ स्थित है? तो ये असम में स्थित है। देखिए असम के जो मुख्यमंत्री थे सर्बानंद सोनोवाल, अभी भी हैं, उन्होंने मांजली को पैंतीसवां जिला के रूप में 2016 में बनाए जाने की घोषणा की थी। मांजली जो है वो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है।
नेक्स्ट हमारा हटी गोल्ड माइंस कहाँ पर स्थित है? तो हटी गोल्ड माइंस जो है वो कर्नाटक में स्थित है। गोल्ड से एक चीज़ याद रखिएगा, सोना का जो सबसे बड़ा उत्पादक राज्य देश जो है वो है चाइना, और भारत में अगर सबसे उत्पादक राज्य की बात करते हैं तो वो है कर्नाटक। नेक्स्ट है हमारा कि नीचे कभी कथन और एक कारण दिया गया है। कथन कह रहा है शिमला दिल्ली की अपेक्षा ठंडा है, बिल्कुल सही बात है, शिमला दिल्ली की अपेक्षा ठंडा है। शिमला दिल्ली की तुलना में ज़्यादा ऊंचाई पर है, ये भी बिल्कुल सही है। और देखिए ऊंचाई के कारण ही ये ठंडा है, तो क्यों? क्योंकि आपने पढ़ा होगा कि जो दिल्ली की अपेक्षा शिमला का जो समुद्र तल से ऊंचाई है वो अधिक है, और क्षोभ मंडल में ऊंचाई बढ़ने के साथ ही तापमान में क्या होता है, गिरावट आता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ए और आर दोनों सही है, और आर जो है वो ए की उचित व्याख्या है। नेक्स्ट है हमारा भारत में समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर क्रिकेट का मैदान किस राज्य में स्थित है? तो वो क्रिकेट का मैदान का नाम है चायल क्रिकेट का मैदान, जो कि हिमाचल प्रदेश में स्थित है। और ये जो है वो समुद्र तल से लगभग पचहत्तर सौ फीट पर स्थित है, और इसका जो निर्माण है वो पटियाला के एक शाही परिवार के द्वारा अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में करवाया गया था। नेक्स्ट है हमारा कि कर्क रेखा निम्नलिखित राज्यों में से किसमें होकर नहीं गुजरती है? तो देखिए कर्क रेखा की अगर बात करते हैं तो कर्क रेखा कहा जाता है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को, और ये जो है वो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। वो आठ राज्य है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, मणिपुर से होकर नहीं गुजरती है। नेक्स्ट हमारा थार का रेगिस्तान स्थित है। तो थार के रेगिस्तान की अगर बात करते हैं तो थार का रेगिस्तान जो है वो राजस्थान में स्थित है। थार का जो रेगिस्तान है वो भारत के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र जो कि राजस्थान में स्थित है, और इसका कुछ भाग जो है वो पाकिस्तान में भी स्थित है। एक चीज याद रखिएगा, थार के रेगिस्तान को ग्रेट इंडियन डेजर्ट के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है हमारा कि भारत में सर्वाधिक व्यापक वनों के प्रकार कौन से हैं? तो भारत में सर्वाधिक व्यापक वनों के जो प्रकार हैं वो है डिसीडियस फॉरेस्ट यानी कि पर्णपाती वन। पर्णपाती वन से एक चीज याद रखिएगा, पर्णपाती वन को भी फिर हम लोग दो प्रकार में क्लासीफाई करते हैं। एक को कहते हैं उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन और दूसरे को कहते हैं उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। और इनका जो विस्तार है वो उत्तर के मैदानी भाग से लेकर प्रायद्वीपीय भारत तक है। नेक्स्ट हमारा भारत के किस राज्य में सर्वाधिक वन क्षेत्र हैं? तो देखिए भारत के सर्वाधिक वन क्षेत्र की अगर बात करेगा तो सबसे ज़्यादा है मध्य प्रदेश में, फिर अरुणाचल प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, फिर उड़ीसा, फिर महाराष्ट्र। अगर एक क्वेश्चन और यहाँ से पूछा जा सकता है कि सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाला राज्य कौन है, तो सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाला राज्य पूछ लेगा तो पहले नंबर पर है मिजोरम और दूसरे नंबर पर अरुणाचल, तीसरे नंबर पर मेघालय। नेक्स्ट है हमारा कि सुंदरबंस विश्व के टाई, टाइटल हेलोफाइटिक ब्लैंक जंगल का सबसे बड़ा एकल ब्लॉक है। तो ये जो है वो मैंग्रोव जंगल का सबसे बड़ा एकल ब्लॉक है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, और यह जो है वो यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल में भी शामिल है। नेक्स्ट हमारा भारत में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र मैंग्रोव के तहत है? तो सबसे देखिए सर्वाधिक क्षेत्र जो है वो पश्चिम बंगाल है। अगर पश्चिम बंगाल ऑप्शन में नहीं रहेगा तब आपका आंसर गुजरात होगा, यानी पश्चिम बंगाल के बाद जो दूसरे नंबर पे है वो है गुजरात।
नेक्स्ट है हमारा कि विश्व में मैंग्रोव वनों का सबसे बड़ा क्षेत्र निम्न में से कौन सा है? तो सबसे बड़ा क्षेत्र जो है वो है सुंदरबन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए भारत और बांग्लादेश की सीमा पर गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों के मुहाने पर स्थित जो सुंदरबन है ये विश्व में मैंग्रोव वनों का सबसे बड़ा क्षेत्र है। नेक्स्ट हमारा नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प आर्द्र भूमि वेटलैंड के संरक्षण में चिरस्थायी प्रयोग हेतु अंतर्राष्ट्रीय संधि है? तो ये जो है वो रामसार सम्मेलन है। रामसार सम्मेलन की बात करते हैं तो ये सर्वप्रथम 2 फरवरी 1971 को ईरान के रामसार शहर में यह सम्मेलन हुआ था। एक चीज याद रखिएगा यहाँ से, भारतीय राज्यों में जो गुजरात है उसमें सर्वाधिक आर्द्र भूमि है। और एक चीज और याद रखिएगा, जो विश्व आर्द्र भूमि दिवस है वो 2 फरवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट हमारा मॉन्ट्रियल सम्मेलन उन्नीस सौ सतासी में कौन सा बड़ा फैसला किया गया था? मॉन्ट्रियल सम्मेलन की अगर बात करते हैं तो इसमें यह कहा गया था कि जो विकसित देश है वो 2000 तक पूरी तरह से सीएफसी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन के उत्पादन पर प्रतिबंध लगाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, विकसित देश 2000 तक पूरी तरह से सीएफसी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन उत्पादन पर प्रतिबंध लगाएंगे। मॉन्ट्रियल सम्मेलन उन्नीस सौ सतासी जो है वो ओजोन क्षरण से संबंधित था। नेक्स्ट हमारा क्योटो जलवायु परिवर्तन सम्मेलन ब्लैंक में आयोजित किया गया था। क्योटो जलवायु परिवर्तन सम्मेलन की अगर बात करते हैं तो ये दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे में आयोजित किया गया था। और इस सम्मेलन की अगर बात करते हैं मतलब क्योटो जलवायु परिवर्तन सम्मेलन की, तो इस सम्मेलन में वैश्विक तापन हेतु उत्तरदायी जो छह हरित गैस हैं जैसे C O two, C H four, N two O, H F C S, P F C और एस एफ सिक्स के उत्सर्जन में 1990 के स्तर में 5.2% की कटौती पर आम सहमति बनी थी। नेक्स्ट है हमारा ब्लैंक में ओजोन की उपस्थिति सूरज की हानिकारक पराबैंगनी विकिरणों को पृथ्वी की सतह तक पहुंचने से रोकती है। तो ये आप लोगों को पता होगा ये कौन सा, स्ट्रेटोस्फीयर, जिसको कि हम लोग बोलते हैं समताप मंडल। ओजोन लेयर की अगर बात करते हैं तो ओजोन लेयर जो होता है वो समताप मंडल के निचले भाग में लगभग 15 से 35 किलोमीटर की ऊंचाई पर पाई जाती है। नेक्स्ट हमारा भारत के कुछ भागों में मिट्टी का रंग लाल होने का कारण क्या है? तो मिट्टी का रंग लाल होने का जो कारण है वो है फेरिक ऑक्साइड की मौजूदगी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ये बात कर रहा है लाल मिट्टी की। कभी कभी क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि लाल मिट्टी का लाल रंग होने का कारण क्या है, तो यही है फेरिक ऑक्साइड की मौजूदगी। लाल मिट्टी से एक चीज याद रखिएगा, इस मिट्टी में सिलिका और आयरन की बहुलता होती है। नेक्स्ट हमारा लाल मिट्टी पर खेती करना कठिन है क्योंकि क्योंकि इसकी जो जल क्षारण क्षमता होती है वो कम होती है। यह जो है वो अम्लीय प्रकृति की मिट्टी होती है और इसमें फास्फोरिक अम्ल, कार्बोनिक तत्व, जैविक पदार्थ, चूना, नाइट्रोजन ये सब की कमी पाई जाती है। नेक्स्ट हमारा कृषि प्रयोजन के लिए मिट्टी का कौन सा प्रकार बेहतर है? तो कृषि प्रयोजन के लिए सैलाबी मिट्टी का जो प्रकार है वो बेहतर है। सैलाबी मिट्टी को हम लोग क्या बोलते हैं? खादर मिट्टी के नाम से जानते हैं, मतलब नई जलोढ़ मिट्टी के नाम से जानते हैं। सैलाबी मिट्टी का जो निर्माण है वो नदियों के द्वारा लाई गई उपजाऊ मृदा से होता है और इसी के कारण क्या होता है, ये जो है वो अत्यंत उपजाऊ होती है क्योंकि इसमें जो पोटास, फास्फोरिक अम्ल, चूना व कार्बनिक तत्वों की प्रचुरता होती है। नेक्स्ट हमारा ग्रेट उत्तरी समतल भूमि में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो ग्रेट उत्तरी समतल भूमि में कछार यानी एलुवियल मिट्टी यानी जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और एलुवियल सॉइल की अगर बात करते हैं तो एलुवियल सॉइल में पोटास की बहुलता होती है लेकिन नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी होती है।
नेक्स्ट हमारा कपास की काली मिट्टी को क्या कहा जाता है? तो काली मिट्टी को ही कपासी मिट्टी के नाम से भी जानता जाना जाता है और साथ ही साथ एरेगुर मिट्टी के भी नाम से जाना जाता है। एक चीज याद रखिएगा, काली मिट्टी का जो रंग काला होता है वो टिटेनीफेरस मैग्नेटाइट एवं जीवाश्म की उपस्थिति के कारण होता है और इसमें आयरन, चूना, एल्युमिनियम एवं मैग्नीशियम की बहुलता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि काली मिट्टी के लिए सर्वाधिक उपयुक्त नकदी फसल कौन सी है? तो काली मिट्टी के लिए जो सर्वाधिक फसल नकदी फसल है वो है कपास। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कपास। नेक्स्ट है हमारा भारत में कपास की फसल मुख्य रूप से किसमें उगाई जाती है? तो भारत में कपास की फसल मुख्य रूप से जो है वो काली मिट्टी में ही उगाई जाती है। नेक्स्ट है कि किसकी उपस्थिति के कारण मिट्टी का रंग लाल होता है? तो अभी हम लोगों ने देखा कि फेरिक ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण मिट्टी का रंग लाल होता है। नेक्स्ट है हमारा कि भारत में सबसे ज़्यादा खेती किस फसल की होती है? तो भारत में जो सबसे ज़्यादा खेती है वो चावल की होती है और दूसरे नंबर पर गेहूं की होती है। अगर देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, चावल का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो तो है चाइना और भारत में जो चावल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है वो है पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट हमारा बड़े पैमाने पर केसर का उत्पादन कहाँ किया जाता है? तो केसर का उत्पादन जो है वो जम्मू कश्मीर में किया जाता है। गुजरात से याद रखिएगा, गुजरात में मूंगफली और कपास का उत्पादन में अग्रणी राज्य है। केरल जो है वो प्राकृतिक रबर के उत्पादन में सबसे अग्रणी राज्य है। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का प्रमुख चाय उत्पादक राज्य है? तो भारत का जो प्रमुख चाय उत्पादक राज्य की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये कौन सा है? ये है पश्चिम बंगाल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए यहाँ आसाम ऑप्शन में नहीं है, इसीलिए इसका आंसर पश्चिम बंगाल होगा। लेकिन ऐसे अगर असम ऑप्शन में रहेगा तो अब आंसर आपका असम होगा, क्योंकि अगर चाय की हम लोग बात करते हैं तो चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश है चाइना और राज्य भारत में है असम। और अगर कॉफ़ी की बात करते हैं तो कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है ब्राजील और राज्य में पूछेगा तब आंसर हो जाएगा कर्नाटक। तो यहाँ असम ऑप्शन में नहीं है, इसीलिए हमारा जो ऑप्शन होगा वो पश्चिम बंगाल। पहले नंबर पर चाय के उत्पादन में है असम, दूसरे पर पश्चिम बंगाल और तीसरे पर तमिलनाडु। नेक्स्ट है हमारा कि दक्कन के पठार की प्रमुख फसल क्या है? तो दक्कन की पठार की अगर बात करते हैं तो दक्कन की पठार में देखिए, दक्कन की पठार पर है क्या? दक्कन के पठार पर काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है और काली मिट्टी में सबसे ज्यादा होता क्या है? कपास। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी कपास। कपास की अगर बात करते हैं तो कपास का सबसे ज्यादा उत्पादक देश है चाइना और भारत की अगर बात करते हैं तो भारत में सबसे ज्यादा उत्पादक राज्य है गुजरात। नेक्स्ट हमारा भारत का कौन सा राज्य है जो जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो जूट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो है वो है पश्चिम बंगाल। अगर पूरे विश्व भर में पूछे तो भारत जो है वो जूट का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। अगर पश्चिम बंगाल ऑप्शन में ना रहे तब आपका जो आंसर होगा वो हो जाएगा बिहार। इसके बाद दूसरे नंबर पर आता है बिहार और तीसरे नंबर पर आता है असम। नेक्स्ट हमारा एम एस स्वामीनाथन नामक भारतीय अनुवांशिकविद ने किसमें प्रमुख भूमिका निभाई थी? तो इन्होंने हरित क्रांति में प्रमुख भूमिका निभाई था और आप लोगों को पता ही होगा कि भारत में हरित क्रांति के पिता के रूप में भी डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को जाना जाता है। हरित क्रांति की बात करते हैं तो इसका संबंध जो है वो खाद्यान्न उत्पादन से है। पीली क्रांति का संबंध तिलहन से है, श्वेत क्रांति का संबंध दुग्ध से है और काली क्रांति का संबंध पेट्रोलियम से है। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित विकल्पों में से उसे को चुने जो भिन्न है। यहाँ देखिए कॉफी है, तंबाकू है, चावल है और गन्ना है। देखिए कॉफी, तंबाकू और गन्ना ये तीनों क्या है? ये तीनों नकदी फसल है, लेकिन चावल क्या है? खाद्यान्न है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट हमारा भारत सरकार ने भारत में ब्लैंक नदियों को प्रमुख नदियों के रूप में वर्गीकृत किया है। तो भारत में बारह नदियों को प्रमुख नदियों के रूप में वर्गीकृत किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। वो बारह नदियां कौन कौन है? वो है गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र, नर्मदा, चंबल, कावेरी, ब्यास, ताप्ती, गोदावरी, चिनाब, कृष्णा और सरस्वती। नेक्स्ट हमारा कौन सा नदी कर्नाटक और तमिलनाडु में बहती है? तो देखिए कर्नाटक और तमिलनाडु में बहने की अगर बात करते हैं तब है कावेरी नदी। क्यों? क्योंकि कावेरी की अगर बात करते हैं तो यह कर्नाटक के कुर्ग जिले के ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से निकलती है और फिर तिरुचिरापल्ली होकर बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती है। अगर हम लोग कावेरी की बात करते हैं तो कावेरी जो है वो कर्नाटक में, तमिलनाडु में और इसका कुछ पार्ट जो है वो केरल में भी ये बहती है। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट में से निकलती है? तो पश्चिमी घाट की अगर बात करते हैं तो पश्चिमी घाट से निकलती है कृष्णा नदी। कृष्णा नदी जो है वो पश्चिमी घाट स्थित महाबलेश्वर के पास एक झरने से निकलती है और ये महाराष्ट्र और कर्नाटक से होते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती है। अगर हम बात करते हैं दामोदर नदी की तो दामोदर नदी जो है वो छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। घग्गर नदी की बात करते हैं तो ये हिमालय पर्वत श्रेणी से निकलती है और सोन नदी की बात करते हैं तो ये अमरकंटक से निकलती है। नेक्स्ट हमारा गोदावरी नदी किस राज्य में होकर नहीं गुजरती है? तो गोदावरी की अगर बात करते हैं तो गोदावरी नदी जो है वो महाराष्ट्र के त्र्यंबकेश्वर के से निकलती है और वहां से प्रवाहित होते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती है। इसका जो अपवाह क्षेत्र है गोदावरी का वो है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। यह जो है गोदावरी नदी से एक चीज़ याद रखिएगा, यह प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी भी मानी जाती है। ये जो है वो गुजरात से होकर नहीं गुजरती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B Gujarat. Next हमारा गोदावरी नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी प्राणहिता है जो पेनगंगा नदी, ब्लैंक नदी और बेनगंगा नदी का संयुक्त पानी ले जाती है। तो ये जो पेनगंगा नदी और किसकी, वर्धा नदी और बेनगंगा नदी का संयुक्त पानी ले जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। गोदावरी से याद रखिएगा, गोदावरी को वृद्ध गंगा भी कहा जाता है। गोदावरी की अन्य भी कुछ सहायक नदियां हैं जैसे पबरा, पूर्णा, मंजरी, मानेर, सबरी, इंद्रावती, ये सब भी गोदावरी की कुछ प्रमुख सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट हमारा निम्न में से कौन सा एक अंतर्देशीय जल निकासी के साथ एक नदी नहीं है? तो अंतर्देशीय जल निकासी के साथ जो नदी नहीं है वो है पेरियार। देखिए अगर रूपेन नदी की बात करते हैं तो रूपेन नदी गुजरात, बनास नदी की बात करते हैं तो राजस्थान, सरस्वती नदी की बात करते हैं तो हरियाणा राजस्थान। ये जल निकासी का एक माध्यम है। ये नदियां जो हैं वो समुद्र में नहीं गिरती है। वर्षा ऋतु में इनमें क्या होता है कि पानी भर जाता है और बाकी के दिनों में यह सूखी रहती है। लेकिन अगर आप पेरियार की बात करते हैं तो ये केरल की एक महत्वपूर्ण नदी है और ये सदा नीरा है और ये जाके कहाँ गिरती है? लक्षद्वीप सागर में गिरती है। नेक्स्ट हमारा नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो नर्मदा नदी की अगर बात करते हैं तो इसका जो उद्गम स्थल है वो है अमरकंटक की पहाड़ियां। नर्मदा नदी का जो उद्गम स्थल है वो मध्य प्रदेश में स्थित अमरकंटक की पहाड़ियां हैं और यहाँ से निकलकर ये पश्चिम की ओर प्रवाहित होते हुए नर्मदा नदी जो है वो अरब सागर में मिल जाती है। नर्मदा नदी से याद रखिएगा इंदिरा सागर बांध, अंकलेश्वर बांध और सरदार सरोवर बांध, ये तीनों नर्मदा नदी पर ही स्थित है।
नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से किस देश में सिंधु नदी प्रवाहित नहीं होती है। तो सिंधु नदी के देखिए अगर बात करते हैं तो भारत और चीन और पाकिस्तान में तो होती है, अफगानिस्तान में प्रभावित नहीं होती है। सिंधु नदी की अगर बात करते हैं तो ये तिब्बत के मानसरोवर झील, झील के से निकलती है, वहाँ पे एक है चेमयुंगदुंग ग्लेशियर, वहाँ से निकलती है और ये फिर चीन से निकलकर भारत और पाकिस्तान में प्रवाहित होते हुए अरब सागर में जाकर गिरती है। ये अफगानिस्तान में नहीं प्रवाहित होती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, Afghanistan. Sindhu नदी के कुछ सहायक नदियां के नाम भी याद रखिएगा, सतलज, रावी, ब्यास, चिनाब, झेलम, जास्कर, गिलगित, ये सब जो है वो सिंधु नदी के कुछ सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट हमारा निम्न में से कौन सी नदी सिंधु की सहायक नदी नहीं है? तो अभी हम लोगों ने देखा कि सिंधु की सहायक नदी ब्यास भी है, सतलज भी है, रावी भी है। चंबल जो है वो सिंधु की सहायक नदी नहीं है। चंबल की अगर बात करते हैं तो चंबल का जो उद्गम है वो मध्य प्रदेश के महू के निकट विंध्य पर्वतमाला के जनापाव पहाड़ी से है। नेक्स्ट हमारा झेलम, चिनाब और रावी किसकी सहायक नदियां हैं? तो झेलम, चिनाब और रानी जो है वो रावी जो है वो सिंधु नदी की सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट है हमारा कि धनसिरी नदी किस राज्य से आरंभ होती है? तो धनसिरी नदी की अगर बात करते हैं तो ये नागालैंड स्थित लेसांग चोटी से निकलती है और ये नागालैंड और असम में प्रवाहित होते हुए ब्रह्मपुत्र नदी में फिर जाकर मिल जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Nagaland. Next है कि निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल तिब्बत में है? तो उद्गम स्थल तिब्बत में किसका है? ब्रह्मपुत्र का है, क्योंकि ब्रह्मपुत्र की अगर बात करते हैं तो ये मानसरोवर झील के निकट चेमयुंगडुंग हिमनद से निकलती है, जबकि गोदावरी नदी की बात करते हैं तो ये त्रंकेश्वर के निकट महाराष्ट्र से निकलती है। सोन नदी की बात करते हैं और महानदी की बात करते हैं तो इन दोनों का उद्गम जो है वो मध्य प्रदेश में अमरकंटक की पहाड़ियां से है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Brahmaputra. Next हमारा निम्न में से गंगा नदी की सहायक नदी कौन सी है? तो गंगा नदी की सहायक नदी है गंडकी नदी, गंडकी नदी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। गंडकी नदी को दक्षिणी नेपाल में नारायणी और भारत में गंडक के नाम से जाना जाता है। अगर हम तुंगभद्रा की बात करते हैं तो ये कृष्णा की सहायक नदी है। ब्यास की अगर बात करते हैं तो ये रावी की सहायक नदी है और मानस की अगर बात करते हैं तो ये ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। गंगा के कुछ अन्य सहायक नदियां के नाम भी याद रखिएगा, जैसे यमुना, गोमती, घाघरा, कोसी, सोन, ये सब भी जो है वो गंगा की सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट है कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है जो समुद्र में प्रवाहित नहीं होती है? तो भारत की सबसे लंबी नदी समुद्र में प्रवाहित नहीं होती है, यहाँ पूछ रहा है, तो यमुना जो है वो समुद्र में प्रवाहित नहीं होती है। यमुना नदी की अगर बात करते हैं तो यमुना नदी जो है वो यमुनोत्री हिमनद के बंदरपुर चोटी के पास से निकलती है और प्रयागराज में गंगा नदी में आकर मिल जाती है। जबकि गंगा और कावेरी की बात करते हैं तो गंगा और कावेरी जो है वो बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है और ताप्ती जो है वो अरब सागर में जाकर गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि जैकबाड़ी परियोजना जो कि सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना है किस नदी पर स्थित है? तो जैकबाड़ी परियोजना जो है वो गोदावरी नदी पर स्थित है। और जैकबाड़ी परियोजना के साथ साथ एक और याद रखिएगा, राजमुद्री के निकट एक है एनीकट बांध, एनीकट बांध भी जो है वो भी गोदावरी नदी पर स्थित है।
नेक्स्ट है देखिए कथन और कारण दिया हुआ है, कह रहा है अधिकांश प्राचीन सभ्यताएं नदियों के पास विकसित हुई थी, ये बिल्कुल सही है। और मनुष्य का मुख्य व्यवसाय कृषि था, ये भी बिल्कुल सही है, लेकिन ये एक दूसरे को व्याख्या नहीं कर रहा है। देखिए विश्व की जो अधिकांश प्राचीन सभ्यताएं का जो विकास है वो नदियों के किनारे हुआ था, लेकिन इसका जो प्रमुख कारण था वो ये था कि यहाँ पेयजल की सुविधा होती थी, परिवहन की सुविधा होती थी, व्यापारिक गतिविधियों को जारी रखने के लिए जलमार्ग का प्रयोग किया जाता था, ये सब सारी रीजन्स थे। नेक्स्ट है हमारा कि भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील निम्नलिखित में से कौन सी है। देखिए भारत में जो सबसे मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है वो है बुलर झील, जो कि जम्मू कश्मीर के बांदीपोरा जिले में स्थित है। देखिए बांदीपुरा जिला में ये स्थित है। साथ ही साथ यहाँ से एक चीज़ याद रखिएगा, यह जो है वो एक रामसार स्थल भी है और प्राचीन काल में इसे महापद्म सर के नाम से भी जाना जाता था। एक चीज़ याद रखिएगा, देखिए भारत की जो सबसे बड़ी तटीय झील है वो है चिल्का झील उड़ीसा। भारत की जो सबसे अधिक खरे पानी की झील है वो है सांभर झील राजस्थान। भारत की जो सबसे मीठे पानी की झील है वो है बुलर झील राजस्थान जम्मू एंड कश्मीर। और भारत की जो सबसे बड़ी कृत्रिम झील है वो है गोविंद बल्लभ पंत सागर झील। नेक्स्ट हमारा बुलर झील सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है जो किस राज्य में स्थित है, तो अभी हम लोगों ने देखा कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट हमारा ब्लैंक झील एशिया के सबसे बड़ी ताजे पानी की झीलों में से एक है, तो बुलर झील जो है वो एशिया के सबसे बड़े ताजे पानी की झीलों में से एक है। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से कौन सी जो झील है वो स्लाइन सोडा झील है जो उल्कापात के प्रभाव से बुल्ढाना जिले में बनी थी। बुल्ढाना जिला कहाँ है? महाराष्ट्र में। तो महाराष्ट्र में कौन सा झील है? लोनार झील। देखिए महाराष्ट्र के बुल्ढाना जिले में स्थित जो लोनार झील है वो खरे पानी का झील है और इसका निर्माण जो है वो उल्का पिंड गिरने से हुआ था। नेक्स्ट हमारा कि निम्नलिखित में से जो अलग या विषम है उसे चुने। तो देखिए डल झील है, बेम्बाद झील है, सांभर झील और बुलर झील है। डल झील, बुलर झील और बेम्बाद झील जो है वो मीठे पानी का झील है, लेकिन सांभर झील अभी हम लोगों ने देखा कि सांभर झील जो है वो सबसे अधिक खरे पानी का झील है जो कि राजस्थान में स्थित है। अगर हम लोग बात करते हैं डल झील और बुलर झील की, तो डल झील और बुलर झील ये क्या है? मीठे पानी की झील है जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है, और बेमनाथ झील भी मीठे पानी की झील है जो कि केरल में स्थित है। नेक्स्ट है हमारा कि हीराकुंड डैम किस नदी पर स्थापित किया गया है, तो हीराकुंड डैम की अगर बात करते हैं तो ये महानदी पर स्थापित किया गया है और कहाँ? उड़ीसा में। अगर महानदी की उद्गम की बात करते हैं तो महानदी का जो उद्गम है वो छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में सिहावा के समीप से है। नेक्स्ट है हमारा कि कोयना बांध किस राज्य में स्थित है, तो कोयना बांध की अगर बात करते हैं तो कोयना बांध जो है वो महाराष्ट्र में स्थित है। ये महाराष्ट्र में कोयना नदी पर ही निर्मित है और इसके जस्ट पीछे शिवाजी सागर झील का भी निर्माण किया गया है। नेक्स्ट हमारा अलमाटी बांध ब्लैंक नदी पर एक जल विद्युत परियोजना है, तो अलमाटी बांध की अगर बात करते हैं तो ये कृष्णा नदी पर बना एक जल विद्युत परियोजना है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, कृष्णा नदी से याद रखिएगा नागार्जुन सागर बांध भी जो भी है वो भी कृष्णा नदी पर ही निर्मित है। एक चीज याद रखिएगा, कृष्णा नदी का जो उद्गम है वो महाबलेश्वर के समीप पश्चिमी घाट पहाड़ से है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित बिजली घरों में से कौन दामोदर घाटी परियोजना के साथ जुड़ा है? दुर्गापुर कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। चंद्रपुरा कहाँ है? झारखंड में। मैथन कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। और हम्पी कहाँ है? कर्नाटक में। तो ये दुर्गापुर, चंद्रपुरा और मैथन मैं मैथन तो जुड़ा हुआ है दामोदर घाटी परियोजना से, लेकिन हम्पी जो कर्नाटक का है ये नहीं जुड़ा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा क्वेश्चन ऑप्शन नंबर फोर। नहीं, यहाँ पूछ रहा जुड़ा है तो एक दो तीन जुड़ा है, चार जो है वो नहीं जुड़ा है।
नेक्स्ट हमारा शरावती पनबिजली परियोजना ब्लैंक है, तो शरावती जल विद्युत परियोजना जो है वो कर्नाटक में शरावती नदी के गोरसप्पा जोग प्रपात पर स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। और इसकी जो कुल स्थापित क्षमता है वो है दस सौ पैंतीस मेगावाट। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर रहा हूं तो एटलीस्ट आप लोग एक लाइक तो कर ही सकते हैं। चलिए, किस अभ्यारण्य के पूर्व में भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य के रूप में जाना जाता है? तो भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य के रूप में जाना जाता था केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान को, मतलब केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान का जो पुराना नाम था वो था भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो है वो राजस्थान में स्थित है। साथ ही साथ याद रखिएगा राजस्थान में सरिस्का, रणथंभौर, मुकुंदरा हिल्स, डेजर्ट, ये सब जो राष्ट्रीय उद्यान है वो राजस्थान में स्थित है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान से एक चीज और याद रखिएगा, इसे पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है। इसे उन्नीस सौ बिरासी में नेशनल पार्क घोषित किया गया था और फिर उन्नीस सौ पचासी में यूनेस्को इसे विश्व विरासत स्थल घोषित कर देता है। नेक्स्ट है हमारा कि कान्हा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो कान्हा की अगर बात करते हैं तो ये मध्य प्रदेश में स्थित है। साथ ही साथ याद रखिएगा बांधवगढ़, माधव, सतपुड़ा, वन विहार, ये सब भी मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट हमारा सिमलीपाल बायो रिजर्व कहाँ स्थित है? तो सिमलीपाल की अगर बात करते हैं तो ये उड़ीसा में स्थित है। उड़ीसा से एक और याद रखिएगा भीतरकनिका, भीतरकनिका भी जो है वो उड़ीसा में स्थित है। नेक्स्ट है हमारा कि जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र का सबसे सही विवरण है। तो जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र का सबसे सही विवरण है सतत विकास के अध्ययन स्थल। भारत की अगर बात करते हैं तो भारत में अट्ठारह जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्र हैं। देखिए जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्र की अगर बात करते हैं तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जो है वो है मन्नार की खाड़ी और सबसे छोटा जो है वो है डिब्रू सैखोवा। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से कौन से स्थान को अद्वितीय प्राकृतिक पर्यावरण होने की वजह से यूनेस्को द्वारा उन्नीस सौ पचासी में वैश्विक विरासत स्थल घोषित किया गया था? तो उन्नीस सौ पचासी में पूछ रहा है, उन्नीस सौ पचासी में किया गया है मानस वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि असम में स्थित है। असम में कुछ और भी वन्यजीव अभ्यारण्य है जैसे काजीरंगा हो गया, नामेरी, राजीव गांधी औरंग, ये सब क्या है असम में ही स्थित है। नेक्स्ट है हमारा कि भारत के किस राज्य में अरबिथ्टू वन्यजीव पशु विहार स्थित है? तो अरबिथ्टू वन्यजीव पशु विहार जो है वो कर्नाटक के मैसूर में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। साथ ही साथ कर्नाटक से याद रखिएगा अंसी, बांदीपुर, बनेरघट्टा, कुंदरमुख, ये सब भी जो है वो कर्नाटक में ही स्थित है। नेक्स्ट हमारा डिब्रू साइखोवा, नामेरी और औरंग नेशनल पार्क, ये सभी किस राज्य में स्थित है? तो ये सब जो है वो अभी हम लोगों ने देखा कहाँ स्थित है, असम में स्थित है। साथ ही साथ और याद रखिएगा काजीरंगा, मानस नेशनल पार्क ये भी स्थित है। टोटल कितने हो गए असम में? टोटल पांच नेशनल पार्क स्थित हैं असम में। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से किस प्रजाति को कश्मीरी हिरन भी कहा जाता है? तो कश्मीरी हिरन कहा जाता है हांगुल को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी हांगुल। और यह जो है वो श्रीनगर के जो दाचीग्राम राष्ट्रीय पार्क है उसमें पाया जाता है। नेक्स्ट है हमारा भारतीय वन्यजीव संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारतीय वन्यजीव संस्थान जो है वो देहरादून में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी। एक और चीज यहां से याद रखिएगा, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान जो है वो नागपुर में स्थित है।
नेक्स्ट हमारा Indira Gandhi memorial tulip garden कहाँ पर है? तो Indira Gandhi memorial tulip garden जो है वो जम्मू कश्मीर श्रीनगर में है और इसे पूर्व में मॉडल जो है वो फ्लोरिकल्चर फ्लोरिकल्चर सेंटर के नाम से जाना जाता था। ये जो है वो लगभग 30 हेक्टेयर में फैला है और यह जो गार्डन है वो वर्तमान में एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन है। नेक्स्ट हमारा मुदेरे शहर किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये जो है वो बैगाई नदी के तट पर स्थित है और ये जो है वो तमिलनाडु राज्य तमिलनाडु का एक प्रमुख शहर है। नेक्स्ट हमारा एशिया का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? तो एशिया का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र जो है वो असम में, जो असम स्थित डिगबोई है वो एशिया का पहला उत्खनित होने वाला तेल कुआं है और यहाँ पहली रिफाइनरी को जो शुरुआत है वो 1901 में किया गया था। नेक्स्ट हमारा कि कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र कौन से राज्य में स्थित है? तो कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो है वो तमिलनाडु में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। और 1988 में भारत और सोवियत संघ के बीच कुडनकुलम में परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने हेतु समझौते पर हस्ताक्षर हुआ था। नेक्स्ट हमारा कि निम्न में से क्या धात्विक खनिजों की श्रेणी से संबंधित नहीं है? तो देखिए अगर धात्विक खनिज की बात करते हैं तो टीन, निकेल, बॉक्साइट, लोहा, सोना, जस्ता, तांबा, ये सब क्या है? सब धात्विक खनिज है। लेकिन कोयला हो गया, संगमरमर हो गया, ये सब अधात्विक खनिज है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, कोयला। नेक्स्ट है हमारा कि मोनाजाइट रेत में कौन सा खनिज मौजूद होता है? तो मोनाजाइट किसका? ये थोरियम का अयस्क है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा option number A, thorium. Thorium का उपयोग जो है वो परमाणु ऊर्जा हेतु किया जाता है। नेक्स्ट हमारा भारत के किस राज्य में चांदी प्रचुर मात्रा में पाई जाती है? तो भारत में जो चांदी है वो राजस्थान में प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। देखिए चांदी की अगर बात करते हैं तो देश अगर पूछ ले तब आंसर हो जाएगा मैक्सिको, और भारत में अगर पूछ ले तो आंसर हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट हमारा अबरक यानी माइका किस राज्य में बहुतायत में पाया जाता है? तो अबरक जो है वो देखिए अबरक की अगर बात करता है तो देश में पूछ ले तब आंसर हो जाएगा चाइना, और राज्य में पूछ ले तब आपका आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। लेकिन आंध्र प्रदेश यहाँ ऑप्शन में नहीं है तो दूसरे नंबर पर है राजस्थान। पहले नंबर पर आंध्र प्रदेश, दूसरे नंबर पर राजस्थान, तीसरे पर उड़ीसा, चौथे पर महाराष्ट्र और पांचवें पर बिहार। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा एक नदी तटीय रिवर राइन बंदरगाह है? तो देखिए रिवर राइन बंदरगाह कौन है? कलकत्ता बंदरगाह है, क्योंकि कलकत्ता बंदरगाह जो है वो समुद्र तट पर स्थित नहीं है, बल्कि वो थोड़ा भूभाग के अंदर हुगली नदी के तट पर स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Kolkata. Next हमारा कथन और कारण दिया गया है, मानसीराम भारत के सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में से एक है, बिल्कुल सही है। इसकी भौगोलिक स्थिति पूर्वोत्तर में है, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ दोनों कथन सही है, लेकिन ये इसका सही व्याख्या नहीं करता है। मानसीराम है कहाँ में? मानसीराम कहाँ है? मेघालय में स्थित है। नेक्स्ट है हमारा कथन कह रहा है कि पहाड़ी क्षेत्रों में कृषि गतिविधियां कम है, बिल्कुल सही बात है, कृषि गतिविधियां कम है, और पहाड़ों पर उपजाऊ भूभाग कम होता है तथा जलवायु की स्थिति जटिल होती है, ये भी बिल्कुल सही है। और इसी का कारण है कि पृथ्वी पहाड़ी क्षेत्रों पर कृषि गतिविधियां कम होती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ए और आर दोनों सही है और एक का सही स्पष्टीकरण आर है।
नेक्स्ट है हमारा कि 2015 में अंटार्कटिका में स्थापित नवीनतम रिसर्च बेस का नाम क्या है? तो देखिए टोटल तीन है। सबसे पहला अगर बात करते हैं तो पहला रिसर्च बेस उन्नीस सौ तिरासी में स्थापित हुआ था, जिसका नाम था दक्षिण गंगोत्री। फिर उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में स्थापित होता है द्वितीय, उसका नाम था मैत्री। और फिर 2012 में स्थापित होता है तृतीय, जिसका कि नाम क्या है, भारती। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, Bharati. Next है कि सौर ऊर्जा द्वारा पूर्ण रूप से संचालित विश्व का सर्वप्रथम हवाई अड्डा कौन सा है? तो वो है केरल का कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट हमारा कि बृहदीश्वर मंदिर किस प्रकार की सामग्री से बनाया गया था? तो बृहदेश्वर मंदिर जो है वो है कहाँ? ये तो है तमिलनाडु के तंजौर में। और ये बनाया गया था किसे? ग्रेनाइट से। और ये मंदिर किसको समर्पित है? ये भगवान शिव को समर्पित है। ये यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत स्थल में भी शामिल किया जा चुका है। नेक्स्ट है हमारा कि जीरो माइल स्टोन को ब्रिटिश द्वारा स्थापित किया गया था, जो इस बिंदु का प्रयोग सभी दूरियों को मापने के लिए करते हैं। ये कहाँ है? तो ये जो है वो नागपुर में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Nagpur. Next हमारा भारत की जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व कितना है? तो जनसंख्या घनत्व 2011 के अनुसार है तीन सौ बेरासी व्यक्ति पर किलोमीटर। तो इस क्वेश्चन का सही answer option number A. Next हमारा नवीनतम जनगणना के अनुसार किस भारतीय राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? सबसे कम पूछ रहा है तब आपका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, और सबसे ज्यादा हो जाएगा आंसर तब हो जाएगा आंसर बिहार। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित राज्यों को उनकी वर्तमान जनसंख्या के अनुसार आरोही क्रम में अवस्थित है। महाराष्ट्र है, केरल, बिहार, राजस्थान। सबसे ज्यादा जनसंख्या महाराष्ट्र में पहले नंबर पे आएगा। अगर हम लोग बात करते हैं केरल बिहार की तो फिर बिहार दूसरे नंबर पे आ जाएगा ऑप्शंस के अकॉर्डिंग, राजस्थान तीसरे नंबर पे और केरल जो है वो चौथे नंबर पे आएगा। यहाँ अवरोही क्रम में सजाने के लिए कह रहा है तो अवरोही क्रम में आप उसको सजा लीजिएगा, सॉरी आरोही क्रम में कह रहा है, आरोही यानी असेंडिंग ऑर्डर में सजाने के लिए कह रहा है तो आप उसे उसके अकॉर्डिंग सजा लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा कि एक कथन और कारण दिया हुआ है। कथन कह रहा है भारत में पुरुषों की तुलना में महिलाओं की आयु प्रतिशतता अधिक होती है। बिल्कुल सही बात है। महिलाएं बेहतर आहार लेती हैं, ये गलत बात है, क्योंकि देखिए जैविक रूप से ही महिलाओं का जो हो, महिलाओं को अधिक संबल माना जाता है और उनके जीवित रहने की प्रवृत्ति पुरुषों की तुलना में अधिक बेहतर होती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, ए सही है लेकिन आर क्या है, गलत है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप लोगों को NTPC previous year का जो क्वेश्चन है वो दो पार्ट खत्म हो गया है, एक पॉलिटी और दूसरा ज्योग्राफी। नेक्स्ट पार्ट आप लोगों को क्या चाहिए कमेंट करके बता दीजिएगा। साथ ही साथ ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये भी कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि आप लोगों की कमेंट ही है जो मुझे मोटिवेट करती है वीडियो बनाने के लिए। एक चीज़ और आप लोगों को वीडियो के स्टार्टिंग में मैं बोला हूँ कि व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे दिया गया है वीडियो के अंत में, उसे आप ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ आप लोगों को डेली नौ बजे आप लोगों को एक सेट मिल जाएगा और दस बजे उसका एक्सप्लेनेशन भी आपको उसी व्हाट्सएप ग्रुप पे pdf के फॉर्म में दे दिया जाएगा, ताकि आप लोगों की तैयारी जो है वो अच्छे से हो सके। Thanks for watching.